एक बंदा उर्दू बोलता है और उसको उर्दू का सिंपल सा सतही इतिहास भी नहीं पता है, इससे बड़ी और क्या ट्रेजेडी होगी नासमझी और जाहिलपन की।
अच्छा, अभी यादव जी भी आ गए, बोलिए।
अच्छा, ये जो कह रहे थे ना कि आ, पाकिस्तान को अंडू किया जाएगा, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के हालात तो ये है वुडमैन साहब कि पाकिस्तान के जो पंजाबी हैं इन्होंने अपनी मदर टंग, मतलब जो उनकी मातृभाषा है, उसको ही इन्होंने नहीं बख्शा। किसी पंजाबी को पंजाबी लिखना नहीं आता पाकिस्तान में। और अ, मुसलमानों ने आर्टिफिशियल स्टेट बनाया पाकिस्तान, उन्होंने लैंग्वेज बनाई आर्टिफिशियल उर्दू, जिसमें आप बड़े प्राउड से बोलते हो। तो इतनी हेट के बीच अंडू कहाँ से आएगा? कोई आपको कैसे लगता है कि अंडू होगा?
देखिए यादव, Np yadav साहब, ये आपने दुरुस्त फरमाया कि पंजाबी जो हैं, अब एक मरतबा फिर आप बोल दीजिए क्या आपने बोला पंजाबियों के मुतालिक?
उन्होंने अपनी मातृभाषा छोड़ दी, पंजाबियों को पंजाबी लिखनी पढ़नी नहीं आती पाकिस्तान में।
ये Np yadav उस तरफ की बात करता है जिस तरह से खय्याम, खय्याम मुगल जो है ना, मुगल, वो अपने आप को मुगल बोलता है, बात करता है पंजाबी में।
देखिए जैसे हमेशा mahleej sarkari कहती है या आप भी इस बात को समझते हैं कि ओवरनाइट तो बच्चा पैदा नहीं होता,
तो मैंने <laughs>
यस।
ठीक है, तो वक्त लगेगा।
अच्छा, तो ये ओवरनाइट नहीं नहीं, ये फैसला ओवरनाइट लिया गया था किसी क्रांति की वजह से। यहाँ का जो पाकिस्तान के जो पंजाब है वहाँ की लैंग्वेज चेंज नहीं हुई। ओवरनाइट घोषणा की थी अ, मोहम्मद अली जिन्ना ने कि उर्दू हमारी राष्ट्रीय लैंग्वेज होगी। दूसरे दिन से इन्होंने उर्दू पढ़ना शुरू कर दिया, लिखना, और पंजाबी को मार दी ठोकर। ठीक है, ये ओवरनाइट ही चेंज हुआ था।
और आज तक भी पाकिस्तानियों को उर्दू नहीं आती, यही आप कहना चाहते हैं ना?
वो तो पता है, वो उर्दू का तो मर्डर करते हैं बोलने में। जो पंजाबी है ना पाकिस्तान के, ये इनके मुँह से उर्दू इतनी बुरी लगती है कि पूछो मत। अब हमारी तरह भाई
देखिए ये तो एक कंफ्यूजन की सिचुएशन है कि घर में वो पंजाबी बोलते हैं, बाहर जाके उर्दू बोलते हैं, अंग्रेजी के 20 से 25 लफ्ज़ बोलते हैं, अरबी के 10 लफ्ज़ बोलते हैं। ये आपकी बात बराबर सही है, मगर इसका मतलब ये नहीं।
एक एक बंदा है जो खुद के पंज, पंजाबी होने पर प्राउड फील करता है और हर जगह ढिंढोरा पीटता है, हम पंजाबी हैं पंजाबी हैं, और उस बंदे को पंजाबी लैंग्वेज लिखना पढ़ना नहीं आता और वो सीखते भी नहीं है।
देखिए,
इससे बड़ी और क्या हिपोक्रेसी होगी।
मुझे तो पता भी नहीं पंजाबी कैसे लिखी जाती है।
देखिए देखिए चलो उन्होंने बात तो की ना, इंडिया के पार्लियामेंट में उन्होंने बात तो की ना कि हमें पार्टीशन को अनडू करना होगा। आज नहीं, कल नहीं बात होगी, ऐसा ही होगा। इंडिया पाकिस्तान तक अपने अपनी सरहदें नहीं खोलेंगे।
नहीं, पार्टीशन पार्टीशन तब अंडू होगा जब ये कंट्री वाला कॉन्सेप्ट खत्म होगा। जब तक कंट्री वाला कॉन्सेप्ट चालू रहेगा कुछ भी अंडू नहीं होने वाला।
देख देखिए पाकिस्तान का जो दो कौमी नज़रिया वो तो ख़त्म हो गया, वो तो दफ़न हो गया 1972-73 में।
अच्छा, दूसरी बात, आप उर्दू बोलते हैं। अच्छा, आप उर्दू बोलते हो सर, तो क्या मुझे बताओगे उर्दू बनाने की जरूरत ही क्यों पड़ी? इसका तो कोई ओरिजिन तो है नहीं इंडिया में, तो उर्दू को क्यों बनाया गया? क्या इंडिया में लैंग्वेज की कमी थी?
देख देखिए मैं अभी नहीं जानता, आप इस पे अपनी अ, रहनुमाई फ़रमा दीजिए।
मेरी रहनुमाई तो ये है, आप इतने फक्र से और इतने अच्छे अंदाज में उर्दू बोलते हो और आपको उसका रूट नहीं पता कि इसको बनाया क्यों गया।
देखिए हम फ़्रांसीसी ज़बान भी ऐसे ही बोलेंगे।
नहीं, इतने प्यार से नहीं बोल पाओगे सर, ट्राई करके देखो। आपको उर्दू पर मास्टरी हासिल है बोलने में खासकर, तो कम से कम आपको पता होना चाहिए कि उर्दू को बनाया ही क्यों गया। मेरी नजर में तो उर्दू एक अनवांटेड बच्चा है जिसकी कोई जरूरत नहीं थी, और वो नफरत की बुनियाद बना।
ना ना एक्चुअल में क्या था ना np np yadav उसमें np yadav उसमें
urdu language बहुत मीठी है, लेकिन उर्दू ने जो नफरत का प्रतीक है ना उर्दू, अगर इसकी रियलिटी जानो तो तो इससे बड़ी कोई नखरी नफरत की प्रतीक कोई लैंग्वेज है नहीं, चाहे वर्ड कितने भी मीठे हो।
ना ना एक्चुअल में क्या था np yadav urdu जो है वो इंडिया की इंडिया की लैंग्वेज थी।
देख
इंडिया के मिर्जा गालिब हैं, ये लोग सब उर्दू बोलते।
ये आर्टिफिशियल इसको बनाया क्यों? लखनऊ, इसको लखनऊ से जनरेट मानते हैं कि ये लखनऊ के नवाबों की लैंग्वेज थी, उन्होंने वहां से बनी है, लेकिन है इंडियन लैंग्वेज।
हाँ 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 हाँ। तो चलो कम से कम
लेकिन इसको बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? एक लैंग्वेज जिसका लहजा और सब तो इंडियन है, उसकी लिपि अरबी टाइप अरबी है, मतलब ये मिक्स ब्रीड क्यों बनाया?
ओ भाई
क्या वो दिख, hindi को काउंटर करने के लिए एक आर्टिफिशियल hindi की
भाई मैं तो इस बात से मैं तो इस बात से खुश हूँ कि कम से कम पाकिस्तानियों ने कम से कम इंडिया की कोई एक बात तो अपने पास रखी जिसके ऊपर वो चल रहे हैं।
hindi hindi का मर्डर करने के लिए एक लैंग्वेज बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? hindi में क्या कमी थी या क्या नफरत थी? मैं तो ये जवाब पूछ रहा हूँ वुडमैन से।
तो ये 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 सवाल वो जाहिल से ही पूछ ले, जाहिल अच्छा बताएगा।
क्या hindi इस्लाम के खिलाफ है?
भाई यहाँ लिखा हुआ है Urdu developed in 12th century from the regional uh, Apabhramsha of northwestern India, serving as a linguistic modus vivendi after Muslim conquest. His first major poet was Amir Khusro, who composed blah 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 and all this stuff.
या बिल्कुल।
देखो, uh, एक second.
अच्छा,
Why was Urdu language invented? Several languages and dialects spoken throughout the region of Pakistan produced an imminent need of a uniting language. Urdu was chosen as a symbol of unity for the new state of Pakistan in 1947 because it had already served as a lingua franca among Muslims in North and Northwest British India. So आप ये कह सकते हो कि एक तरह से मुसलमानों ने ये इन्वेंट की है, you know, in a way you can say that.
So, but but what what does that mean though? यानी I don't think there is anything with it Yadav ji. Languages बहुत सारी थी जो थी और अब नहीं है।
नहीं इसको ज- नहीं मैं नहीं नहीं एक लैंग एक लै,
नई-नई लैंग्वेजेस इन्वेंट होती रहती हैं, नए-नए वर्ड्स इन्वेंट होते रहते हैं।
एक या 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 एक लैंग्वेज प्राकृतिक रूप से इवोल्व होती है या कोई नई लैंग्वेज प्रा, प्राकृतिक रूप से क्रिएट होती है, उसका स्वागत है। एक आर्टिफिशियल लैंग्वेज जानबूझकर बनाई गई ताकि बोलने वालों को हिंदी से अलग खुद की एक पहचान अलग बनाई जाए, क्योंकि बोलते तो हिंदी जैसे ही थे, उनका लहजा भी हिंदी जैसा था, तो उन्होंने
वो वो आरबी सिंह को ऊपर
वो
जानबूझकर एक लैंग्वेज बनाई।
लेना ना, वो आरबी
ठीक है, तो वो बनाई गई।
अरे इसके ऊपर ठप्पा लगाया कि ये
सिंह नीचे बैठा है।
यस।
मुसलमानों की लैंग्वेज है, इस पे ये ठप्पा किसने लगाया कि ये
हाँ, वही वो वो जैसे कि अरबिक पहले उन लोगों ने अरबिक बनाई थी कि वो मुसलमानों की लैंग्वेज थी। पहले तो अल्लाह मियाँ ने तो यही समझा था कि सब अरबिक ही बोलते हैं। राइट? तो लैंग्वेज का अब इसमें लैंग्वेज का तो कोई कसूर नहीं है ना, लोगों ने अब इन्वेंट कर लिया, अब आप लैंग्वेज के ऊपर भी लड़ोगे। ये तो बात
या तो बांग्लादेश
मैडम वो
है कि आप क्या-क्या चीज़ यादव जी आप क्या-क्या चीज़ लेके बैठोगे ये बताओ मुझको, किस-किस चीज़ का रोना
बांग्ला बांग्लादेश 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 के वजूद आ- बांग्लादेश के वजूद में आने का सबसे मुख्य कारण तो उर्दू ही है। इतना बड़ा अ, अ, कांड हुआ है उर्दू की वजह से, और आप कहते हो उर्दू का कोई दोष नहीं है। पता है कितनी बंगालियों कितनी बंगाली औरतों का रेप हुआ, मर्डर हुआ।
क्या हुआ है?
इसके लिए इस्लाम जिम्मेदार नहीं था, क्योंकि दोनों तरफ मुसलमान थे। वहां पर तो सारा पंगा ही इसका था, लैंग्वेज का।
वो आरबी सिंह को ऊपर लेना ना
वो
वो पता है ना, ढाका यूनिवर्सिटी
मैम।
मैं मगर यादव जी अगर वो लोग मेरे सामने होंगे तो मैं यही कहूँगी कि बड़ी स्टूपिड चीज़ है कि तुम लोग एक लैंग्वेज के ऊपर यहाँ पर एक-दूसरे का कत्ल कर रहे हो।
ढाका यूनिवर्सिटी में जब ढाका यूनिवर्सिटी में
लैंग्वेजेज़ आती रही हैं, लैंग्वेजेज़ चेंज होती रही हैं। पुराने ज़माने की लैंग्वेज के साइन्स होते थे, हम लोगों को मिले, हमको पता ही नहीं है कि वो क्या है, क्योंकि वो भी एक लैंग्वेज होती थी।
फर्क
You know the things have changed, lot of things change over time.
थोपे किसी कोई चीज आपके ऊपर थोपी जाए या कोई चीज आपके सामने पेश की जाए, इसमें फर्क है। कोई चीज आपके सामने पेश की जाएगी, आपकी चॉइस है।
मगर आप पे मुझे बताओ यादव जी आज के दौर में आप पे कौन कुछ थोप रहा है? बताओ मुझे।
नहीं कुछ नहीं, इसीलिए कहता हूँ कि ब- ये जो
अच्छा ना, तो बस अब आप मुझे ये बताओ कि आप कितनी चीज़ें पास्ट की लेके बैठे रहोगे? You have to move forward. Indians have to move forward and develop better things than being के ओ हमें तब इन्वेड किया था तो ये हुआ था तो वो गेट ओवर इट हुआ था उसको नहीं चेंज कर सकते ना आप, कैसे चेंज करोगे? History has already written itself.
या या या
What you can do is change the history that is going to happen in the future.
लेकिन
आप वो चीज़ बदल सकते हो।
लेकिन
आप अभी तक बैठ के अब यहाँ पर आप आज ले लेकर आए होगे लैंग्वेज का। लैंग्वेज हो गई, क्रिएट हो गई, अब क्या किया जाए उसका? उस पे आप बैठ के लड़ते रहो।
अब ये देखो ना, आप ये देखो ना,
वही चीज़ जो वो लोग कर रहे हैं, एक चीज़ लेके बैठ गए हैं तो उस पे लड़ते रहेंगे। उसको लेके ओवर एंड ओवर वो करें।
आप ये देखो, एक बंदा एक बंदा उर्दू एक बंदा उर्दू बोलता है और उसको उर्दू का सिंपल सा सतही इतिहास भी नहीं पता है।
Get over it.
इससे बड़ी और क्या ट्रेजेडी होगी ना समझी और जाहिलपन की। कम से कम
बहुत से लोग
ये आपने देखिए
लोगों को सच्चाई।
हैं बहुत से लोग हैं जिनको बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता होता है।
देखिए np_yadav, नहीं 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 नहीं, देखिए मेरी बात सुन लीजिए np_yadav,
आप क्या मैं
आ, अगर तो आप उर्दू ज़बान की फिलोलॉजी की बात करते हैं तो उस पर तो हम बात कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी आ, मुकाबले या किसी बात की तुलना करना चाहेंगे तो ये चैनल तो नहीं है।
या बोलिए सर।
और NP यादव जी जैसे mahleej sarkari ने फरमाया, सुन लीजिए, सुन लीजिए, जैसे mahleej sarkari ने फरमाया आपको माजी को अपने हाथों से छोड़ना होगा, फिर ही आप तरक्की कर सकते हैं।
नहीं नहीं, वो बात नहीं है। उर्दू ब्यूटीफुल लैंग्वेज है।
अगर आप किसी की अभी ज़बान के ऊपर देखिए, अगर अरबी ज़बान अगर मुसलमान की ज़बान है तो इसराइल में, फ़लस्तीन में मुसलमान तो नहीं रहते, अरेबिया में, दुबई में। अगर हिंदी हिंदुओं की ज़बान है तो उधर तो मसीही भी रहते हैं, मुसलमान भी रहते हैं।
सर मैंने ये कहा ही नहीं, कहा ही नहीं है।
देखिए, आप तुलना करना चाहते हैं, वो तो हम नहीं करेंगे किसी बात की तुलना।
अरबी तो नेचुरली क्रिएटेड जुबान है। मैंने तो कहा कि एक आर्टिफिशियल लैंग्वेज बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? सिंपल सवाल है, एक आर्टिफिशियल लैंग्वेज जानबूझकर बनाने की क्यों जरूरत पड़ी? इसका जवाब है तो दे दो।
हम नहीं देंगे इसका जवाब।
ठीक है, मैं भी मानता हूँ कि उर्दू बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत मीठी जबान है।
यादव जी मुझे एक बात बताइए यादव जी, मैं, मैं आपको जवाब देती हूँ इसका।
और
भैया आके इन्वेड करने की भी क्या जरूरत थी आप लोगों को? जरूरत तो किसी चीज की, मगर जब एक आइडेंटिटी लोग क्रिएट कर रहे होते हैं ना तो देन दे क्रिएटेड।
बस वही बात थी, यही जवाब था।
आपने अपना वो पॉइंट प्रूव कर लिया कि एक जबरदस्ती एक जबान बना ली, तो उनका रीजन ये था यूनाइट करना चाह रहे थे अंडर दिस वन टंग, हो गई। अब क्या करें उसका? अब आप बैठ के उसका रोते रहोगे।
अच्छा अच्छा, वुड वुडमैन जी से क्वेश्चन, जब पाकिस्तान के उर्दू न्यूज चैनल के एक बंदा पंजाबी लहजे में उर्दू का मर्डर करता है तब आपको कैसा फील होता है वुडमैन साहब?
पॉइंट इज दैट।
क्योंकि वो चैनल उर्दू का होता है।
देखिए देखिए ये तो आप सारे सवालात मेरे लिए ही कर रहे हैं, लेकिन मैं तो पाकिस्तानी चैनल्स नहीं देखता।
तो मैं तो ये दिखा रहा कितनी बड़ी हिपोक्रेसी है।
और बात सुनिए ना, दे,
तो वो पंजाबी फिर पंजाबी लैंग्वेज को क्यों नहीं अपनाते? जब उर्दू बोलना उनके बस की बात नहीं है तो वो अपनी खुद की लैंग्वेज क्यों नहीं अपना लेते?
देखिए, मैंने तो पहले ही अर्ज फरमाया है कि पाकिस्तानी लोग घर में पंजाबी बोलते हैं, बाहर जाकर उर्दू बोलते हैं।
हाँ।
मैंने पहले ही अर्ज किया कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, उन लोगों को सोचो विचार का मौका मिला ही नहीं, उनको आज़ादी नहीं है।
हम्म। ओके, उन बेचारों को, उनको ना तो उर्दू आती है पूरी तरह से, आती है पूरी तरह से, ना उनको इंग्लिश आती है पूरी तरह से। किस तरह का ये मिक्स ब्रीड क्रिएट हो रहा है ये बताओ।
तो np_yadav साहब क्या इसके वुडमैन एक्स जिम्मेदार हैं?
अरे नहीं सर, आप मुझे लगा आप उर्दू से मोहब्बत करते हैं तो इसलिए मैंने आपसे पूछना की जहमत उठाई।
देखिए, हम तो हिंदी से भी मोहब्बत करते हैं, हम तो फ़्रांसीसी ज़बान से भी मोहब्बत करते हैं, हम तो इटालियन से भी मोहब्बत कर।
तो फिर तो आपको गुस्सा आना चाहिए। कोई बंदा उर्दू का मर्डर कर रहा हो लाइव चैनल पर, चैनल का नाम उर्दू में है, हेडलाइन उर्दू में आ रही है, चैनल को बार बार उर्दू चैनल बोला जा रहा है और वहां पर बोली जा रही है पंजाबी लहजे में उर्दू हर प्रोग्राम में, तो कैसा महसूस होता है ये देखकर आपको, as a lover of Urdu?
तो किबला अगर आप हमको गाली गलोच करेंगे तो पब्लिकली हम गुस्सा नहीं करेंगे।
नहीं, मैं कहाँ गाली गलौज किया हूँ आपको, मैं तो आपकी फीलिंग्स पूछ रहा हूँ।
देखिए, मेरी फीलिंग्स तो हमको बिल्कुल गुस्सा नहीं आता। आज के ज़माने में हर हर शख्स, हर हर फर्द अपने लबो लहजे से उर्दू ज़ुबान, हिंदी ज़ुबान, क्या आपकी जो हिंदी ज़ुबान है, क्या आज के दौर में सारे हिंदुस्तानी पचास साल पुराने लबो लहजे से बोलते हैं? देखिए, लबो लहजे पे मत जाइए।
हाँ वो तो है। अच्छा, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं सर?
नहीं एंड
आप कहाँ से बिलोंग करते हो?
देखिए, हम प्लेनेट मार्स से बिलोंग करते हैं।
अब ये मत कहना आप मार्वल यूनिवर्स से हो। क्या?
प्लेनेट मार्स से बिलोंग करते हैं।
मुझे लगा आप कहोगे मार्वल यूनिवर्स। चलो ठीक है, अच्छी बात है। आप एक्समैन की टीम के हिस्सा हो क्या? सर?
जैसे आपकी मर्जी।